नमश्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल्ट स्काय हफ्ते में एक दिन ऐसा होना चाहिए और रिलाक्स करें अपने बालों या फिर स्किन को अच्छा करने के लिए कुछ करें लेकिन क्या ऐसा करने के लिए आपने कुछ अजीबो गरीब चीजों का इस्तमाल किया है अगर नहीं तो आज आपको अनुखा आइडिया मिल सकता है आज हम आपको बताने वाले हैं आईस्क्रीम पेडिक्योर के बारे में सुने में आपको जरूरी एक कुछ अलग लगा होगा और इसके बारे में जाने के लिए आप उत्सुख भी होंगे तो चलिए जानते हैं आईस्क्रीम पेडिक्योर क्या है जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि इसमें आप अपने पैर, गर्म, पानी और अपनी पसंदीदा आईस्क्रीम से भरे टब में रखते है दरसल आप पानी और आईस्क्रीम के मिश्रिण में अपने पैरो को रखते है आप सोच रहे होंगे कि आखेर इस पेडिक्योर के फाइदे क्या है आइस्क्रीम पेडिक्योर आपके पेरो के लिए कितना फाइदमध है चलिए वो भी जान लेते हैं ये तवचा को रेजिविनेट करता है साथ ही सुषक और मृत तवचा को पेरो से हटाता है ये पेरो की नमी बरकरार रख कर उसे मुलायम बनाता है ये तनाव से राहत देकर पेरो में रक्त प्रवाह को ठीक रखता है क्लिपिंग, कटिंग और फाइलिंग से ये सुनिश्चत होता है कि पेरो के नाखुनों में किसी तरह का फंगस ना हो आइस्क्रीम पेडिक्योर में सेंधा नमक का इस्तमाल किया जाता है जो पेरो से टॉक्सिन हटाने का काम करते हैं ये रूखे और बेजान पेरो के लिए भी लाबकारी है इस पेडिक्योर को करने के बाद आप अपनी पसंद की नेल पेंट लगा कर आइस्क्रीम पेडिक्योर को खत्म कर सकती हैं पहले बेस कोड लगाएं फिर अपने फेवरिट कलर की नेल पेंट लगा लें और अपने पेरो की चमक को दो गुना कर लें इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ तब तक के लिए जुड़े रहे बोल्ट स्काई से